हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका learningwithgautam YouTube channel में। तो आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं class 12th music का यानी कि संगीत का VVI objective question answer को, जो कि आपके आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाला है। तो आप लोग वीडियो को अच्छे से और ध्यानपूर्वक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला क्वेश्चन क्या हमारा कि तिलवारा ताल में कितनी मात्राएँ हैं। तिलवारा ताल जो होता है इसमें कितनी मात्राएँ होती हैं, बारह, चौदह, दस या सोलह। तो तिलवारा ताल में सोलह मात्राएँ होती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन क्या हमारा कि राग देश का समवादी स्वर क्या है। राग देश का ना समवादी स्वर क्या है, तो प जो है प ये राग देश का समवादी स्वर है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। राग देश का समवादी स्वर क्या है, तो प है। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि ध्रुपद में कितनी वाणियाँ हैं, छः, चार, पाँच या दो। तो ध्रुपद में टोटल चार वाणियाँ हैं। ध्रुपद में कितनी वाणियाँ हैं, तो ध्रुपद में टोटल चार वाणियाँ हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि कहरवा ताल में कितने विभाग हैं। कहरवा ताल में ना कितने विभाग है, दो विभाग है, तीन विभाग है या एक विभाग विभाग है। तो कहरवा ताल में ना दो विभाग है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। कहरवा ताल में कितने विभाग है, तो दो विभाग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राग यमन डैश ठाट से उत्पन्न हुआ है, यानी कि क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि राग यमन किस ठाट से उत्पन्न हुआ है, कल्याण, भैरव से, कॉफी से या तोड़ी से। तो राग यमन जो है ये कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। राग यमन किस ठाट से उत्पन्न हुआ है, तो राग यमन जो है ये कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि पंडित भीमसेन जोशी किस विधा से थे, यानी कि पंडित भीमसेन जोशी जो थे वो क्या थे, गायक थे, वादक थे, नर्तक थे या चित्रकार थे। तो पंडित भीमसेन जोशी जो थे ये गायक थे, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। पंडित भीमसेन जोशी क्या थे, तो वो एक गायक थे, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा गायक। अब अगला क्वेश्चन है क्या हमारा सात नंबर क्वेश्चन है कि विद्यापति गति किस अंचल का है, यानी कि विद्यापति जो थे ना वो कहाँ के थे। तो देखिए ऑप्शन में अगर जैसे कि इसमें मिथिला दिया हुआ है तो हम तो बता देंगे कि विद्यापति जो थे वो मिथिला से थे, लेकिन अगर आपके ऑप्शन में मिथिला नहीं दिया हो, सिर्फ बिहार दिया हो, तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है, तो बिहार आप लगा सकते हैं। लेकिन अगर ऑप्शन में दिया हुआ है, जैसे आपका घर मान के चलिए दरभंगा में है और दरभंगा में किसी जगह पर, जैसे दरभंगा के लहरियासराय में है, ठीक है, उसमें से अगर लहरियासराय में है तो आप पहले यहाँ ऑप्शन में लहरियासराय दिया हुआ है, लहरियासराय में क्योंकि आपका घर है तो आप लगा देंगे ना कि हाँ मेरा घर लहरियासराय में, लेकिन ऑप्शन में लहरियासराय दिया ही नहीं है, दरभंगा दिया है, समस्तीपुर दिया है, बेगूसराय दिया है, शिवहर दिया है, तो आप कहाँ लगाइएगा कि उसका जो घर है जो है दरभंगा में है, तो ऐसे लगा सकते हैं। लेकिन दरभंगा के कहाँ पर अगर वो एग्जैक्ट दिया हुआ है कि मिथिला में है विद्यापति गति का अंचल, तो आप लगाइएगा मिथिला ही, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है हमारा कि नाद के कितने प्रकार हैं। नाद के कितने प्रकार हैं, तो नाद के दो प्रकार हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। नाद के कितने प्रकार हैं, तो दो प्रकार हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है श्रुतियाँ कितनी हैं। श्रुतियाँ जो होती हैं ये कितनी होती हैं, दस, पंद्रह, बीस या बाईस। तो श्रुतियाँ जो होती हैं ये बाईस होती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका।
अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि संगीत के मूल स्वर कितने हैं? संगीत के मूल स्वर कितने हैं? तो संगीत के मूल स्वर जो है वो सात हैं। संगीत के मूल स्वर कितने हैं? तो संगीत के मूल स्वर सात है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा कि राग यमन, ये क्वेश्चन गलत यहाँ पर दिया हुआ है, यहाँ पर क्वेश्चन होना चाहिए था कि राग यमन किस ठाट से आता है? राग यमन जो होता है यह किस ठाट से आता है? राग यमन जो होता है ये किस ठाट से आता है? तो राग यमन जो होता है ये कल्याण ठाट से आता है। कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पर क्वेश्चन गलत दे दिया है कि राग यमन नहीं होगा, यहाँ पर होना चाहिए था कि राग यमन किस ठाट से आता है, तो राग यमन जो है ये कल्याण ठाट से आता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा कि ठाट कितने होते हैं? ठाट जो होते हैं ये कितने होते हैं? तो ठाट जो होते हैं ये होते हैं दस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठाट कितने होते हैं? तो दस होते हैं। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि झपताल में कितने विभाग होते हैं? झपताल में ना कितने विभाग होते हैं? तो चार विभाग होते हैं झपताल में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। याद रखिएगा आप लोग कि झपताल में कितने विभाग होते हैं? तो चार विभाग। अब अगला क्वेश्चन है हमारा कि किस राग में दोनों मौ का प्रयोग होता है? क्वेश्चन है हमारा किस राग में ना दोनों मौ का प्रयोग होता है? तो केदार राग में, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। किस राग में दोनों मौ का प्रयोग होता है? तो केदार राग में। अगला क्वेश्चन है किस राग में रे एवं घ का कोमल लगते हैं? किस राग में ना रे एवं घ का कोमल लगते हैं? तो भैरव में। किस राग में? तो भैरव राग में रे एवं घ कोमल लगते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अब अगला क्वेश्चन हमारा कि धमार ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? धमार ताल में ना कितनी मात्राएं होती हैं? तो धमार ताल में टोटल चौदह मात्राएं होती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। धमार ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? तो चौदह मात्राएं होती हैं। अगला क्वेश्चन है छोटा स्वर समुदाय जिससे कि राग की पहचान होती है वह क्या कहलाता है? छोटा स्वर समुदाय जिससे कि क्या होता है, राग की पहचान होती है, तो वो क्या कहलाता है? तो वो पकड़ कहलाता है, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। छोटा स्वर समुदाय जिससे कि राग की पहचान होती है वह पकड़ कहलाता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में विकृत स्वरों की संख्या कितनी है? हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में जो विकृत स्वर हैं उसकी संख्या कितनी है? तो पाँच है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में विकृत स्वरों की जो संख्या है वो पाँच है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब अगला क्वेश्चन है राग भैरव किस जाति का राग है? ये औंडम संपूर्ण जाति का राग है, सांडम संपूर्ण जाति का, संपूर्ण संपूर्ण जाति का, या औंडम सांडम जाति का? तो राग भैरव जो है ये संपूर्ण संपूर्ण जाति का राग है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। राग भैरव किस जाति का राग है? तो राग भैरव जो है ये संपूर्ण संपूर्ण जाति का राग है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है राग केदार किस ठाट का राग है? राग केदार जो है ये किस ठाट का राग है? तो कल्याण का राग है। राग केदार जो है ये कल्याण का राग है, कल्याण ठाट का राग है, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन हमारा कि रूपक ताल में कितने विभाग होते हैं? रूपक ताल में ना कितने विभाग होते हैं? तो रूपक ताल में जो है तीन विभाग होते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। रूपक ताल में कितने विभाग होते हैं? तो तीन विभाग।
अगला क्वेश्चन है, एक ताल में कितनी तालियां होती हैं? तो एक ताल में ना कितनी तालियां होती हैं? तो एक ताल में चार तालियां होती हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। एक ताल में कितनी तालियां होती हैं? तो एक ताल में चार तालियां होती हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, गांधर्व महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? गांधर्व महाविद्यालय जो था उसकी स्थापना किसने किया था? तो पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर ने। पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर ने गांधर्व महाविद्यालय की स्थापना किया था, यानी की थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। गांधर्व महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो पंडित विष्णु दिगंबर दिगंबर पलुस्कर ने गांधर्व महाविद्यालय की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद फैयज खां किस घराने के गायक हैं? उस्ताद फैयज खां जो थे ना, ये किस घराने के गायक हुए थे? तो ये जो थे आगरा घराने के गायक हुए थे उस्ताद फैयाज खां, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन है हमारा कि राग मलकौस में कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? राग मलकौस में ना कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? तो ऋषभ एवं पंचम जो होता है ये राग मलकौस में नहीं लगते हैं। गंधार एवं निषाद, गंधार एवं धैवत और मध्यम एवं पंचम, ये जो होते हैं राग मलकौस में लगते हैं, लेकिन ऋषभ एवं पंचम स्वर जो होते हैं ये राग मलकौस में नहीं लगते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन हमारा कि स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहते हैं? स्वरों के उतरते क्रम को हम क्या कहते हैं? तो अवरोह कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। स्वरों के उतरते क्रम को हम लोग अवरोह कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, मियाँ तानसेन किस राजा के दरबारी गायक थे? तो मियाँ तानसेन जो थे ये सम्राट अकबर के दरबारी कवि थे, यानी कि ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा, सम्राट अकबर के। और तानसेन जो थे ये अकबर के नौ रत्नों में से एक थे। सम्राट अकबर के दरबार में नौ रत्न थे, नवरत्न जिसे अकबर कहते थे, उस नवरत्न में से एक नवरत्न जो थे वो थे तानसेन भी, यानी कि मियाँ तानसेन किस राजा के दरबारी गायक थे? तो सम्राट अकबर के। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, आसवारी ठाठ के अंतर्गत कौन सा राग आता है? आशावारी ठाठ के अंतर्गत ना कौन सा राग आता है? तो जौनपुरी राग, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। जौनपुरी राग जो है ये आशावारी ठाट के अंतर्गत आता है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग में नहीं लगने वाले स्वर को क्या कहते हैं? राग में नहीं लगने वाले स्वर को हम क्या कहते हैं? तो राग में नहीं लगने वाले स्वर को हम लोग वर्जित कहते हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राग यमन डैश ठाट से उत्पन्न हुआ है। राग यमन जो है यह किस ठाट से उत्पन्न हुआ है? तो ये कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, यानी ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। राग यमन किस ठाट से उत्पन्न हुआ है? तो राग यमन जो है ये कल्याण ठाट से उत्पन्न हुआ है, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, तो अगला क्वेश्चन हमारा कि स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहते हैं? स्वरों के उतरते क्रम को हम क्या कहते हैं? तो अवरोह कहते हैं, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा कि सांडव जाति में कितने स्वर लगते हैं? सांडव जाति में ना कितने स्वर लगते हैं? तो छः स्वर लगते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सांडव जाति में छः स्वर लगते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राग भीम पलासी का गायन समय क्या है? राग भीम पलासी का ना गाने का समय क्या है? तो इसको गाया जाता है सायंकाल में। इसको कब गाया जाता है राग भीम पलासी को? तो राग भीम पलासी को सायंकाल में गाया जाता है, यानी कि दोपहर से लेकर के संध्या के समय तक राग भीम पलासी का गाने का समय है। और दिन के तीसरे पहर में राग भीम पलासी को गाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा संध्या काल में। अगला क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर के लेखक कौन है? संगीत रत्नाकर के ना लेखक कौन है? तो संगीत रत्नाकर के लेखक सारंग देव हैं। सारंग देव जो है ये संगीत रत्नाकर के लेखक हैं, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन भी, निम्नलिखित रागों में से किसमें दोनों मध्यम में लगते हैं? किस क्वेश्चन है हमारा कि जितने भी राग इसमें दिया हुआ है इसमें से दोनों में से किस कौन जो है वो मध्यम में लगते हैं, कौन से राग मध्यम में लगते हैं? तो केदार राग जो है ये मध्यम में लगते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। इसी के साथ वीडियो यहाँ पे कंप्लीट करते हैं। आशा करता हूँ आप लोग को वीडियो अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। देखिए इससे पहले पिछले वीडियो में आप लोगों को हिस्ट्री के, ज्योग्राफी के, पॉलिटिकल साइंस के, हिंदी के, इंग्लिश के, सोशोलॉजी के, साइकोलॉजी के, यानी कि सभी सब्जेक्ट के, आर्ट्स के जितने भी सब्जेक्ट हैं सभी सब्जेक्ट के objective question, VVI objective question, तो 10 साल के क्वेश्चन बैंक जो जो इस साल आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, सब्जेक्टिव क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन, सभी क्वेश्चन आप लोग को ऑलरेडी करवा चुके हैं, ठीक है। उस सब का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आप लोग चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाकर देख सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ।